Good morning friends. Friends, BPH या बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया, इसी को बोलते हैं कि प्रोस्टेट ग्रंथि बढ़ गई है। ये पुरुषों में होने वाली एक समस्या है। ये उम्र के साथ साथ इंक्रीज होती है या एडवांस एज में होने वाली समस्या है। प्रोस्टेट ग्रंथि पुरुषों में पाई जाती है। ये पेशाब की जो नली होती है उसके ऊपर और पेशाब की जो थैली होती है उसके नीचे, मैं पिक्चर लगा रहा हूँ, आप देख लीजिए, यहाँ पे पाई जाने वाली एक ग्रंथि होती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या एडवांस एज में ये इंक्रीज हो जाती है और बढ़ जाती है। बढ़ जाने की वजह से जो पेशाब की नली होती है इसको कंप्रेस करती है, दबाती है। जब ये दबाती है तो पेशाब के रास्ते में थोड़ी सी दिक्कत होती है और ऊपर पेशाब की थैली में पेशाब रुकने लगती है, जिसे कहते हैं, जब आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो आपको डॉक्टर बताते हैं कि आपका PVRU बढ़ा हुआ है या पेशाब की थैली में आपके पेशाब रुक रही है। यदि कुछ ऐसी समस्या होती है तो आपके कुछ लक्षण आने लगते हैं, कुछ सिम्टम्स आने लगते हैं। जैसे आपको बार बार पेशाब जाना पड़ेगा, आपको लगेगा मैं जल्दी से पेशाब नहीं पहुंचूंगा तो मेरी पेशाब छूट जाएगी। आपको जैसे ही रात में, जब रात में आप सोते हैं, जैसे ही नींद आएगी तुरंत आपको पेशाब लगेगी, आपको बार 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 पेशाब के लिए भागना पड़ेगा। जब आप पेशाब करेंगे तो पेशाब में ताकत लगाना पड़ सकता है, आपकी धार कमज़ोर आ सकती है। आपको पेशाब कर लेने के बाद लास्ट में ड्रॉप बाय ड्रॉप यूरिन आ सकता है। आपको बार थोड़ा सा पेशाब के रास्ते पे पेन मिल सकता है, दर्द मिल सकता है। दोस्तों, आपको बार बार पेशाब के इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है, रिकरेंट UTI की समस्या हो सकती है। ये कुछ लक्षण मिलते हैं। अगर ऐसी दिक्कत हो रही है तो इसको ठीक करने की बहुत ही अच्छी दवाई होती है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसमें मैं आपको दो दवाइयाँ बता रहा हूँ। पहली मेडिसिन होती है sabal serulata. Sabal serulata का मदर टिंचर फॉर्म लेना है। इस मेडिसिन का 15 बूंदे सुबह दोपहर शाम 3 बार लीजिए, आधा कप गुनगुने पानी से लीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट पाएंगे। दूसरी मेडिसिन होती है R25, रेगवे कंपनी का 25 नंबर ड्रॉप लीजिए। ये एक जर्मन मेडिसिन है। इसकी 10 बूंदे सुबह दोपहर शाम 3 बार लीजिए। आप देखेंगे आपकी समस्या जल्दी ही कम हो जाएगी और धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, thank you, thanks for watching.